Hello everyone, welcome to fly future education, this is Komal Sharma आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Dress Court for NEET UG 2024 के लिए 5th में NEET students के लिए बहुत ही बड़ा दिन है और इस दिन की सुरुवाद बहुत ही अच्छी और smoothly हो इसके लिए हमें proper dress court follow करना बहुत ही important है जिससे कि आपको checking के time पर कोई भी panic situation ना आए सबसे परें हम बात करेंगे कुछ common items की जो कि female and male candidates के लिए होंगे जो कि आप carry कर सकते हैं, क्या carry कर सकते हैं, क्या carry नहीं कर सकते हैं सबसे परें हम बात कर लेते हैं कि जिस भी students की eyesight weak है और वो power glasses लगाते हैं, तो आप वो लगा सकते हैं आपके लिए वो allow होगा second आप कुछ medicines लेते हैं, जो कि आपको उसी time duration में लेनी है जब आपके exam time हो, तो वो medicine आप carry कर सकते हैं अगर आपको हाथ पर कोई plaster वगेरा लगा हुआ है, भी आपको allow किया जाएगा आप hearing aid लगाते हैं, तो वो भी आपके लिए allow होगा आपने अगर permanent tattoo कुछ लगा रखा है, तो permanent tattoo भी आपके लिए allow होगा बट आप पहले से कुछ tattoo ना बनवाए, इस चीज़ को आप avoid कीजिएगा कि आप exam के कुछ time पहले से tattoo नहीं बनवाए customary dress की अगर हम बात करें, religious views की अगर हम बात करें तो जो muslim girl से जो हिजाब carry करती है, सीक में आप जिसे पगड़ी वगरा लगाते हैं तो वो आपके लिए allow होगा, बट इस situation में आपको 12-30 पे exam center पहुचना है ताकि आपकी proper checking हो सके अब हम बात करते हैं कि आप क्या क्या carry नहीं कर सकते हैं सबसे पहले आपको sunglasses नहीं लगाना है, वो आपको avoid करना है, sunglasses वह allow नहीं है second आपको girls की अगर हम especially बात करें तो bracelet, गले में कुछ भी नहीं पहनना है आपको bracelet नहीं पहनना है, अगर अपने मातर जी का धागा वगरे पहन रहा है, तो वो भी आपको allow नहीं है आपने अगर महंदी वगरा लगा राखी तो वो आप exam के पहले remove कर लीजिए, वो भी आपको allow नहीं है अब हम बात करें, ornaments की तो आपको earrings, nose pin वगरा carry नहीं करना है, आपको hair में कोई भी accessories नहीं लगानी है आप normal एक monitor लगा सकते हैं और वो भी वहाँ पर आपको remove करना होगा अगर allow किया जाएगा तो आप लगा लीजिए, पर आप prepared रहेगे, वहाँ पर आपको hair open भी करने पड़ सकते अब हम बात करते हैं, यह हो गया कि आपको क्या carry करना है और क्या carry नहीं करना है अब हम बात करते हैं कि proper dress coat क्या होगा अब हम बात करते हैं female candidates के लिए dress coat की तो सबसे पहले आपको t-shirt पहननी है, जो कि half slips होना चाहिए बहुत ज़्यादा printed नहीं होना चाहिए, उस पर कोई वी alphabet या बड़े-बड़े चाप नहीं होना चाहिए आपको half slip t-shirt पहनना है, full slips और 3-4 slips allowed नहीं है अगर कोई girls है, जिनके हाँ half slips allowed नहीं होता है, वो सिर्फ 3-4 या full slips बहन सकते हैं तो उस situation में आपको need center पहले पहुचना है, ताकि आपके proper checking हो सके जिनके हाँ सिर्फ suit allowed है, तो आप ऐसे suit पहनी है, कि आप without duplicate हम बात करते हैं कि आपको bottom wear में क्या पहनना है, तो उसमें आपको fitting jeans नहीं पहनना है, आप loose trouser, loose lower बगर पहन सकते हैं पर extra pocket नहीं होना चीज़ा कि आपको बहुत ज़्यादा panic नहीं होना पड़े checking time पर थर्ड हम बात करते हैं, food wear की तो आपको shoes नहीं पहनना है, आपको flat sleeper पहननी है, आपको hiles नहीं पहनना है, अगर हम girls के लिए specially बात करें तो inner wear में आपको sports की bra पहनना है, आपको metals की bra नहीं पहननी है इसके वज़े से आपको checking time पर बहुत ज़्यादा panic होना पड़ सकता है, second हम बात करते हैं, male candidates के लिए, male candidates के लिए भी same है, क्या आपको half sleeves की t-shirt पहननी है, full sleeves की t-shirt नहीं पहननी है, collar neck नहीं होना चाहिए, V neck चलेगा या round neck चलेगा, collar नहीं होना चाहिए, आपको lower पहननी है simple lower या trouser, loose trouser, बहुत ज़्यादा tight या fitting jeans नहीं पहननी है, आपको sleeper पहनना है, आपको shoes वगरा allow नहीं है, तो ये proper dress code अगर आप follow करते हैं, तो आपको checking के time पर बहुत ज़्यादा panic नहीं होना पड़ेगा, wish you all the various for your exam, thank you so much.